Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. कई सारे लोगों के मेरे पास इस तरह के क्वेश्चंस आए कि डॉक्टर साहब आप ये जो तीन पॉपुलर टेक्नोलॉजीज बताते हैं चश्मा हटाने की, लेसिक, स्माइल और कंट्यूरा विजन, इनके बीच में हमें एक हेड ऑन कंपैरिजन दीजिए कि एक एक पॉइंट को उठा के इन तीनों टेक्नोलॉजीज को कंपेयर करके हमें बताइए कि किस टेक्नोलॉजीज के क्या प्रोज एंड कॉन्स हैं। तो आज की वीडियो में हम ये जो तीन पॉपुलर टेक्नोलॉजीज हैं चश्मा हटाने की, लेसिक, स्माइल और कंट्यूरा विजन, इन तीनों का हेड ऑन कंपैरिजन करेंगे, एक एक पॉइंट को उठाएंगे और हम डिस्कस करेंगे कि इन टेक्नोलॉजीज के क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है क्वालिटी ऑफ विजन, कि कौन सी लेजर सर्जरी सबसे बढ़िया क्वालिटी ऑफ विजन देती है, सबसे बढ़िया नजर देती है। तो देखिए, इनमें तो कोई डाउट है ही नहीं, कंट्यूरा विजन की क्वालिटी सबसे बेटर है, सबसे बेस्ट है स्माइल और लेसिक टेक्नोलॉजी से कंपेयर्ड। और ये मेरी अपनी ओपिनियन नहीं है, इन सारे पॉइंट्स के supporting document, supporting literature, supporting article, supporting research और स्टडीज मैं आपको इस वीडियो के नीचे भी दिखा रहा हूं और साथ ही साथ आपको लिंक में भी इनका डिस्क्रिप्शन या लिंक दूंगा। तो अगेन क्वालिटी ऑफ विजन की किस टेक्नोलॉजी में सबसे बढ़िया नजर आती है, उसमें पॉइंट जाता है कंट्यूरा विजन को। स्माइल और लेसिक में नॉर्मल क्वालिटी की विजन आती है, लेकिन कंट्यूरा में हमें एक सुपर विजन इफेक्ट मिलता है और वो यूजुअली इसलिए मिलता है क्योंकि कंट्यूरा की मशीन में कुछ एडवांस फीचर्स हैं, जैसे ट्रैकिंग का फीचर है कि आंख की जो मूवमेंट होती है वो मशीन ट्रैक करती है। साइक्लोटॉर्शन का फीचर है कि जब आप बेड पे लेटते हैं सर्जरी कराने के लिए तो आपकी आंख थोड़ी सी घूम जाती है, तो वो भी कंट्यूरा की मशीन जो है वो कंपनसेट करती है, और एक्टिव सेंट्रेशन का फीचर है। तो इन सब फीचर्स की वजह से कंट्यूरा विजन में जो क्वालिटी है वो सबसे बेस्ट आती है। सेकंड जो पॉइंट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इन तीनों टेक्नोलॉजीज में सबसे सेफ टेक्नोलॉजी कौन सी है। देखिए, सेफ्टी के मामले में तीनों ही technologies world renowned US FDA से एक्रेडिटेड है, अप्रूव्ड है। तो तीनों ही टेक्नोलॉजीज यूएस एफडीए से अप्रूव्ड है सेफ्टी के लिए, तो तीनों को हम लोग एक एक पॉइंट दे सकते हैं इसके लिए कि सेफ्टी के मामले में तीनों टेक्नोलॉजीज ऑलमोस्ट बराबर है। थर्ड पॉइंट आता है कि क्या सर्जरी के टाइम इन टेक्नोलॉजीज में कोई पेन होता है। तो अगेन तीनों टेक्नोलॉजीज पूरी तरह से पेनलेस है, सर्जरी के दौरान किसी में भी आंख में किसी तरह का पेन नहीं होता। अब जो चौथा पॉइंट है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके बारे में थोड़ा सा आपको समझना जरूरी है।
चौथा पॉइंट है कि कौन सी टेक्नोलॉजी सबसे ज़्यादा टिश्यू सेविंग है या सबसे ज़्यादा पुतली की या कॉर्निया की स्ट्रेंथ को मेंटेन करती है। अब देखिए, थोड़ा सा यहाँ पे समझिए कि जब हम लेज़र से आपका चश्मा हटा रहे हैं तो आंख का जो आगे का हिस्सा है जिसको हम पुतली कहते हैं, उस पुतली को हम थोड़ा सा पतला करते हैं और पतला करने के लिए थोड़ा सा पुतली का टिश्यू हटाया जाता है और पुतली की शेप को हल्का सा चेंज किया जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि कौन सी टेक्नोलॉजी कितना टिश्यू यूज करती है इस चेंज को लाने के लिए। तो यहां पे लेसिक और कॉन्ट्यूरा विजन अप्रॉक्सीमेटली 14 माइक्रॉन का टिश्यू यूज करती है अगर आपको एक नंबर का चश्मा हटवाना है। मतलब एक डायप्टर की करेक्शन के लिए लेसिक और कॉन्ट्यूरा करीब 14 माइक्रॉन का टिश्यू यूज करेगी। वहीं स्माइल एक डायप्टर की करेक्शन के लिए करीब 35 से 36, 35 से 36 माइक्रॉन्स का टिश्यू यूज करती है। तो इसीलिए आप स्टडी भी देख सकते हैं, मैंने आपको नीचे दिखा रहा हूं और इसका लिंक दिया है कि जब इन्होंने स्टडीज करी कि मान लीजिए एक नंबर के आज जब हमने चश्मा हटाया तो लेसिक कॉन्ट्यूरा में कितना इफेक्ट पड़ा और स्माइल में कितना इफेक्ट पड़ा, तो उसमें यह दिखा कि स्माइल जो है वो पुतली में ज़्यादा कमज़ोरी लाती है compare to Contoura and LASIK. तो अगेन इसमें हम लोग पॉइंट कॉन्ट्यूरा और लेसिक को देंगे क्योंकि जो आपकी बायोमैकेनिकल स्ट्रेंथ है और जो टिश्यू रिडक्शन है पर डायप्टर वो कॉन्ट्यूरा और लेसिक में कम है, करीब 14 माइक्रॉन, और स्माइल में करीब ज़्यादा होता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है रिकवरी, कि कौन सी टेक्नोलॉजी आपको स्पीडी रिकवरी देती है। यहाँ पे अगेन मैं आपको स्टडीज वीडियो के नीचे कंटिन्यूसली आ रही है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मैंने स्टडी का लिंक दिया है। लेसिक और कॉन्ट्यूरा की रिकवरी बहुत ही फास्ट है, इसको हम ऑलमोस्ट इमीडिएट कहते हैं। इन टेक्नोलॉजीज में एक वाव इफेक्ट आता है कि आज कराया और कल से सब कुछ बढ़िया दिखना शुरू। वहीं स्माइल की रिकवरी डिलेड है, उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, तो हम ये मान के चलते हैं कि करीब 7 से 10 दिन तक आपको थोड़ा धुंधला दिखता है स्माइल के बाद। ये अगेन ये सारी इंफॉर्मेशन जो मैं आपको दे रहा हूं ये मेरी पर्सनल ओपिनियन नहीं है, इन सब के सपोर्टिंग एविडेंसेस आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैंने सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में आपको दिया है। नेक्स्ट जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है वो ये है कि इन टेक्नोलॉजीज में सबसे ज्यादा ड्राइनेस या आंखों में सूखापन कौन सा लेजर लाता है। देखिए, सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है कि ये जो सारी लेजर टेक्नोलॉजीज हैं ये लेजर सर्जरी के बाद आंखों में थोड़ा सा सूखापन लाती है, जिसके लिए आपको दिन में 4 से 5 बार लुब्रिकेटिंग ड्रॉप्स डालनी पड़ती है 2 से 3 महीने तक।
अब कुछ स्टडीज में ऐसा आया है कि स्माइल से कम ड्राइनेस होती है और कुछ स्टडीज में ऐसा आया है कि इन सब टेक्नोलॉजीज में ड्राइनेस में कोई फर्क नहीं है। एक जो बहुत ही फेमस स्टडी है जिसका मैं आपको लिंक दे रहा हूं और मैं आपको दिखा भी रहा हूं यहां पे, इन लोगों ने जो ड्राइनेस आती है इन लेजर सर्जरीज के बाद उसको 12 महीने तक इवैल्यूएट करा। 12 महीने तक चेक करते रहे कि कितनी ड्राइनेस आ रही है किस पेशेंट में किस लेजर सर्जरी के बाद, और अल्टीमेटली फाइनल कंक्लूजन ये निकला कि इन तीनों सर्जरीज में एक जैसी ड्राइनेस आती है। तो अगेन ड्राइनेस के मामले में तीनों सर्जरीज एक तरह से बराबर है। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है रीट्रीटमेंट का पॉइंट। रीट्रीटमेंट का मतलब है कि कभी-कभार बहुत रेयर केसेस में, हालांकि ये टेक्नोलॉजीज बहुत ही एक्यूरेट होती है, लेकिन कभी-कभार ऐसा देखा जाता है कि कुछ लोगों में लेजर सर्जरी के बाद नंबर रह सकता है, सपोज आधा या एक चौथाई नंबर रह गया, या फिर हीलिंग के दौरान नंबर आंख में वापस आ गया, तो उसको कभी-कभार रीट्रीटमेंट करके उसको ठीक करना पड़ता है, परफेक्ट करना पड़ता है। इसमें रीट्रीटमेंट्स Contoura और लेसिक के लिए तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, करीब दो मिनट का काम है। लेकिन स्माइल की रीट्रीटमेंट्स थोड़ी सी मुश्किल है क्योंकि स्माइल में आप आंख के अंदर एक और लेंटिक्यूल काट के नहीं निकाल सकते। तो स्माइल की ट्रीटमेंट में उसको आंख में पूरा एक राउंड फ्लैप बना के काटना पड़ता है और रीट्रीटमेंट करनी पड़ती है। तो अगेन स्माइल की रीट्रीटमेंट्स थोड़ी सी डिफिकल्ट है।
एक और पॉइंट है जो इस वीडियो में बताना मिस कर दिया, वो है रेंज ऑफ करेक्शन, मतलब कौन सी टेक्नोलॉजी कितने तरह का किस प्रकार का नंबर ठीक कर सकती है। उसमें आपकी Contoura में फुल रेंज ऑफ करेक्शन मिलती है, मतलब वो प्लस नंबर या हाइपरोपिक नंबर्स, माइनस नंबर या मायोपिक नंबर्स और सिलेंड्रिकल नंबर्स, तीनों ही तरह के नंबर ठीक कर सकती है। वहीं लेसिक में भी आपको फुल रेंज ऑफ करेक्शन मिलती है, plus number, minus number, cylinder number तीनों ठीक हो सकते हैं, लेकिन स्माइल में आपकी लिमिटेड करेक्शन रहती है। स्माइल टेक्नोलॉजी जो है वो प्लस नंबर्स और प्योर एस्टिग्मेटिज्म नंबर या जिसको हम सिलेंड्रिकल नंबर कहते हैं उसको ट्रीट करने के लिए अप्रूव अभी नहीं है।
इसके अलावा भी बहुत सारे कंपैरिजन पॉइंट्स हैं, लेकिन वो थोड़े से टेक्निकल हो जाते हैं कि स्माइल में लेज़र पॉइंट का साइज थोड़ा ज़्यादा होता है, Contoura में कम है। Contoura में और एडवांस फीचर्स है जैसे विजुअल एक्सिस की ट्रीटमेंट आपकी आ गई है, बाकी टेक्नोलॉजी स्माइल या लेसिक प्यूपिलरी एक्सिस पे काम करती है, विजुअल एक्सिस आंख का नेचुरल देखने का एक्सिस होता है, तो क्वालिटी Contoura में अगेन बेटर हो जाती है। Contoura vision आंख की इरेगुलरिटीज़ को ठीक कर रही है, लेसिक स्माइल आपकी इरेगुलरिटीज़ को नहीं ठीक करती। तो अगेन बहुत सारे टेक्निकल पॉइंट्स हैं, लेकिन मेनली जो मेजर मेजर पॉइंट्स हैं वो मैंने इस वीडियो में कवर करे हैं। अगेन आपके मन में और भी कोई डाउट हो इन तीनों टेक्नोलॉजीज के ऊपर तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके सारे डाउट जल्द से जल्द सॉल्व करूं। तब तक के लिए thank you very much for watching this video and I will be back soon.